करोना महमारी का कहर रुकने का नाम नहीं ले रहा है देश और प्रदेश में करोना के मामले लगतार बढ़ते जा रहे हैं हिमाचल प्रदेश में भी करोना संक्रमितों की संख्या लगतार बढ़ रही है हलांकि करसोग उपमंडल करसोग प्रशाशनिक सतरक्ता और जनता के सहयोग से अभी तक करोना महमारी से बचा हुआ है अभी तक करसोग से लिये गई सैंपलों के रिपोर्ट नेगिटिव ही रही है फिर भी इस महमारी से निपटने के लिए प्रशाशन और समाथ सेवी पूरी साफधानिया बरत रहे है इसलिए करोना से जागरुकता के लिए प्रशाशन समाथ सेवियों और नगरपंचायत पार्शत बंसीलाल की पहल पर उपमंडल करसोग के अलग-अलग शेत्रों में LED स्क्रीन लगाई जा रही है इस स्क्रीन में स्वास्थे मंत्राले, रेल मंत्राले और विभिन सरकारी संस्थानों द्वारा करोना की प्रती साफधानी, जागरुकता और बचाव के वीडियो डाले गए है ये वीडियो बेहत रोचक और ग्यानवर्धक है SDM करसोग सुरेंदर ठाकुर BMO करसोग राकेश प्रताप और नागरिक अस्पताल के अन्य चिकित्सकों के संदेश भी इसमें प्रसारित किये जा रहे है करसोग बस्टाइन के बाद अब करसोग अस्पताल में भी ये जागरुकता वीडियो प्रसारित की जा रही है कम से कम एक मीटर का फासला लोगों से बनागे रखें जब तक जरूरी ना हो भी वाले इलाकों में आप निकलने से बचें और हॉस्पिटल में भी जब तक बहुत जरूरी काम ना हो आप ना आएं अगर आप किसी से बाचीत करते हैं या खांसी आती है तो आप सोशल एटिकेट्स का पालन करें चीखने के लिए आप अपने बाजूं में साइट पे करें ताकि उसके जो किसी भी सिर्फ कोरोना नहीं उसके इलावा किसी भी रदा के अगर इंफेक्शन है सामड़ी वाले क कि रिपूर्ट